अब हम आगे बढ़ते उदाहरण ग्यारह हो गया है, उदाहरण बारह। उदाहरण बारह में आपको पूछा गया है चालू गुणोत्तर और कार्यशील पूंजी की गणना। तो चालू गुणोत्तर का सूत्र है चालू गुणोत्तर, चालू संपत्ति बटा चालू दायित्व। तो चालू संपत्ति और चालू दायित्व हम सवाल में से देखेंगे। तो देनदार, अब देनदार है वो चालू संपत्ति है, जमीन मकान लॉन्ग टर्म स्थिर, इसलिए वो चालू में नहीं आएँगे। दे जो चालू संपत्ति मतलब एक वर्ष या उससे कम समय अवधि के लिए, और बाकी है वो लॉन्ग। तो हम जानते हैं ज़मीन मकान हम कभी एक वर्ष के लिए व्यवसाय में नहीं खरीदेंगे। अदद खर्च है वो चालू में आएगा। चालू विनियोग स्पष्ट लिखा हुआ है, लेनदार भी चालू में, डूबत अनामत देनदार में से माइनस होगी। लेनी हुंडी भी चालू में, फर्नीचर लॉन्ग टर्म का होता है। गैर चालू यानी ये बिन चालू, ये चालू है ही नहीं, स्पष्ट बोल दिया है, ठीक है। तो गैर चालू विनियोग नहीं होगा। फिर यहाँ पर रोकड़ समकक्ष चालू, देनी हुंडी भी चालू, स्टॉक भी चालू। तो कौन कौन यहाँ पर चालू है और कौन बिन चालू, वो हमने पहले निश्चित कर लिया। सूत्र में क्या पूछा है, हमें क्या चाहिए? चालू संपत्ति और चालू दायित्व चाहिए हमें सूत्र में। तो पहले हम चालू संपत्ति, तो इसमें से हमने चालू चीजें सब देखिए, पर संपत्ति कौन कौन सी है? तो देनदार संपत्ति है, अदद खर्च संपत्ति नहीं है, विनियोग संपत्ति है, लेनदार संपत्ति नहीं है, डूबत अनामत देनदार में से माइनस होगा, लेनी हुंडी संपत्ति है, रोकड़ भी संपत्ति है और स्टॉक भी संपत्ति है। तो जो जो संपत्ति है वो हमने लिख दी। तो हम सूत्र यहाँ पर बनेगा चालू संपत्ति बराबर देनदार माइनस डूबत अनामत प्लस लेनी हुंडी प्लस विनियोग प्लस रोकड़ और रोकड़ समकक्ष प्लस स्टॉक। तो वो हम लिखेंगे यहाँ पर। देनदार हमारे हैं सवाल के अंदर नब्बे हज़ार और उसमें से सॉरी नौ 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 लाख हो गया, नब्बे हज़ार ये रहे देनदार सवाल के अंदर से नब्बे हज़ार, डूबत अनामत है बीस हज़ार, तो वो हम माइनस करेंगे। उसके बाद हमने सूत्र में क्या लिखा हुआ है, लेनी हुंडी। तो लेनी हुंडी हमारे सवाल में है तीस हज़ार। उसके बाद चालू विनियोग सवाल में है तीस हज़ार, आप किताब साथ में रखना। उसके बाद रोकड़ सवाल में है तीस हज़ार और उसके बाद स्टॉक है साठ हज़ार, ठीक है। तो इन सब का टोटल, ये नब्बे में से बीस गया तो सत्तर हज़ार, सत्तर में से तीस हज़ार तो प्लस हुए एक लाख, एक लाख में तीस हज़ार प्लस हुए एक लाख तीस हज़ार, उसमें तीस हज़ार ऐड किए एक लाख साठ हज़ार और उसमें साठ हज़ार हमने प्लस किए, एक साठ में साठ आए तो दो लाख बीस हज़ार। फिर अब जो शेष रह गया वो है चालू दायित्व, खर्च है वो दायित्व है, लेनदार है वो भी दायित्व है, देनी हुंडी भी दायित्व, तीन चीज़ें दायित्व तो सूत्र हमने बना दिया है, अदत्त खर्च, लेनदार और देनी हुंडी। अदत्त खर्च सवाल में है चालीस हज़ार, लेनदार है सवाल में साठ हज़ार और देनी हुंडी है बीस हज़ार। इन सब का टोटल है एक लाख बीस, छः और चार दस और दो बारह, एक लाख बीस हज़ार। अब ये दोनों चीज़ें मिल गई, हम सूत्र में लिख देंगे। चालू संपत्ति हमें मिली दो लाख बीस हज़ार और दायित्व मिला एक लाख बीस हज़ार। तो और दूसरा आप देखो, संपत्ति अधिक है और दायित्व कम, तो आपका चालू गुणोत्तर अच्छा है, व्यवसाय की स्थिति अच्छी है, बराबर है। अब इन दोनों का भाग करने पर एक पॉइंट एटी थ्री पर हमें लिखना कैसे है, यहाँ पर अनुपात में दर्शाना है। एक पॉइंट एटी थ्री आ रहा है, फिर लिखेंगे अनुपात एक, ये अनुपात में दर्शाना है, यानी एक पॉइंट एटी थ्री अनुपात एक, इस तरह से आपको दर्शाना है। तो संपत्ति अधिक है तो व्यवसाय की स्थिति बहुत अच्छी। अब सवाल में दो चीज मांगी है, क्या पूछा गया था, चालू गुणोत्तर और कार्यशील पूंजी की गणना करो। हमें कार्यशील पूंजी की गणना करने को बोला है, तो उसका सूत्र है जो नया आया, कार्यशील पूंजी। कार्यशील पूंजी का सूत्र है चालू संपत्ति माइनस चालू दायित्व। चालू संपत्ति है दो लाख, देखो ऊपर ही है दो लाख बीस हजार और चालू दायित्व है एक लाख बीस हजार। तो चालू संपत्ति कितनी हुई एक, कार्यशील पूंजी कितनी हुई एक लाख। कार्यशील पूंजी का अर्थ मतलब ये होता है कि व्यवसाय में रोज के काम कर सके ऐसी, जिसको जल्दी से आप कैश में परिवर्तित कर सको, ऐसी पूंजी कितनी है। तो देखो रोकड़ और समकक्ष है ना, वो कार्यशील पूंजी है। उसके साथ साथ कुछ चीज़ें जैसे स्टॉक है, तो कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिसको आप तुरंत ही रोकड़ में परिवर्तित, कार्य आपके रोज बरोज के कार्य कर पाए, आपकी कार्य शक्ति को नापे, उसे कहते हैं कार्यशील पूंजी। तो संपत्ति में से आप दायित्व चुका दो, बच गए जो पैसे वो है आपकी कार्यशील पूंजी। कि इतनी संपत्ति में से आपने दायित्व चुका दिया, इतने जो पैसे वो मेरे रोज बरोज के कार्य कर सकते हैं। दो लाख की संपत्ति है, उसमें हम दायित्व चुका देंगे, एक लाख हमारे बच गए, जो हम दूसरा अन्य कोई कार्य कर सकते हैं, हमारे नए नए कार्य में इन्वेस्टमेंट है या कुछ भी नया स्टॉक खरीदना है, माल खरीदना है, तो उसका उपयोग कर सकते हैं। इसे कहते हैं कार्यशील पूंजी। तो ये आपका हुआ उदाहरण बारह।